जी क्या हाल चाल ठीक ठाक कुशल मंगल वह सब राजी खुशी अरे बोलो न हाँ पहले आडियो वीडियो दोनों मुझे बताओ सब को ठीक है सब ठीक है चलो जी आज मैं चैप्टर शुरू कर रहा हूं डिविडेंट हाला कि मैंने करना था कुंसा ऑपरेशन और मिस्मेनेजमेंट कहा था बैट कोई दिक्कत नहीं है एंड टाइम पे थोड़ा सा स्ट्रेटेजी चेंज करके डिविडेंट कर दिया तो आज डिविडे हाँ जी डिविडेंट टैंट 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 डिविडेंट जो है सेक्शन कंटेन करता है सेक्शन 123 से लेकर सेक्शन 127 तक डिविडेंट यह क्या होता है कंपनी के प्रॉफिट का एक हिस्सा जो कि लाभांश के रूप में प्रॉफिट का वह हिस्सा जो कि मेंबर्स को डिस् कर रहा हूं कहता है जी declaration of dividend dividend कहां से declare होगा हां जी चार sources बताए गए हैं lawmaker के द्वारा dividend distribute करने के पहला क्या है out of the profit ओके जो कि depreciation के बाद आएगा वो profit जो कि depreciation के बाद आता है उसमें से dividend distribute किया जा सकता है वो profit जो कि जो कि depreciation घठाने के बाद आएगा ओके फिर वो जो profit and loss में balance पड़ा होता है बैलेंशीट के अंदर profit and loss के credit balance जो पड़ा होता है उसमें से भी depreciation घठाने के बाद आएगा अच्छा फिर कहता है current year का profit ले लो वो बैलेंशीट में profit and loss पड़ा वो ले लो उन दोनों में से भी dividend declare किया जा सकता है अच्छा ये भी हो गया ठीक है फूर्थ source एक और है फूर्थ source क्या है क्याता है money provided by the central government और state government ये क्या है ये अच्छल में गारेंटी डिविडेंट गारेंटी स्कीम थी अब ये क्या अच्छल में हुआ क्या कि northern eastern states में 80s में 90s में companies नहीं जा रही थी क्योंकि उनका transportation नहीं था वहां पर कोई पहाड़ ही पहाड़ है northern eastern states में पहाड़ों पर जाने के लिए infrastructure था नहीं हमने बनाया नहीं क्यों नहीं बनाया क्योंकि हमें डर था कि जब चाइना से कभी लड़ाई हो गई तो सबसे पहले हम मार खाएंगे northern eastern state में फिर हमारी सरकार का कहना था कि देखो जी ऐसा है इंडस्ट्री का कहना था कि आप जाओ इंफ्रसक्चर वहां नहीं भी है तो भी इंडस्ट्री लगाओ इंडस्ट्री ने कहा था कहना था कहां से लगाए इतनी हाई ट्रांस्पोर्टेशन कॉस्ट जब इतनी कॉस्ट बढ़ जाएगी तो फिर हमारे को तो लॉस हो जाएगा अब जब लॉस होगा तो भी हम डिविडेंट कैसे दे पाएंगे अपने मेंबर्स को तो सेंट्ल गवर्मेंट और स्टेट गवर्मेंट दोनों ने मिलके कहा जासकता है करेंट एर्गे प्रॉफिट में से डिविडेंट कहां से डिया जासकता है और यह तो कोई भी अन डियलाइज्थ लिए नोशनल जो होता ना उसे नहीं किया जाएगा डिविडेंट डिस्ट्रिब्यूशन में इन प्रॉफिट्स को considered नहीं किया जाएगा clear होगे इती बात चलिए और आगे बढ़ते हैं लोजी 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 हाँ transfer to reserve अच्छा point है paper में every now and then आ सकता है कैता है transfer to reserve एक जमाना था जब company अगर dividend distribute करने जा रही होती थी तो company को certain amount अपने reserves में भीजना ही भीजना पड़ाता था यानि कि अगर dividend जा रहा है company के भार cash जा रहा है तो पहले company के भविश्चे के लिए cash संजो के रखो बट फिर 2013 में lawmaker ने इस शब्द को लिख दिया जो पहले shell हुआ करता था फिर लिख दिया में में का मतलब क्या है कि company में डिस्टिम में company में transfer to reserve यानि कि company जरूरी रही है आप चाहो तो second proviso क्या कहता है यह जो ऊपर हमने पड़ा यह जो पड़ा है company में before the declaration of dividend transfer such percentage as it may considered appropriate to the reserve उसके बाद हमारा second proviso क्या कहता है कहता है जिस second proviso कहता है कि company में पर्मिट स्वरी कम सेक्शन second proviso permit a company to declare dividend out of free reserves ओ माइग यह कैसे company चाहे तो free reserves में से भी dividend दे सकती है कब दे सकती है जब company के पास profit ना हो जब company के पास profit ना हो अच्छा यहाँ पर एक बड़ा पेचीदा सवाल है जिसकी तरफ ना लोग बच्चे गोर नहीं करते नहीं teachers गोर करवाते हैं वो क्या normally मैं जानता हूँ कि free reserves का और अगर देखा जाए तो profit and loss का credit balance तो इसने अलग से ले लिया है फिर कहता है डिविडेंट फ्री रिजर्वस में से भी बाटा जा सकता है मतलब मतलब यह एकलोता ऐसा चेप्टर है जहां पर फ्री रिजर्वस में किवल जर्नल रिजर्व आते हैं फ्री रिजर्वस में प्रॉफिड लॉस के क्रЙइट बैलेंस नहीं आते क्रॉप डॉफेटान लॉस पहर है सब पहले पॉंट के अंतर अरख से ले लिए ना जब हम間 इसक्रीडेंट कहां कहां से मिलेगा तो करेंट अर्प से क्राइट बैल्न से दोनों से और और स्टेड गवर्मेंट के चोरा अब यहां पर चाहता है कि डिविडेंट मंसे दिया जा सकता है तो मैं से ब्ल чувक्र ऐसा कोじゃ कंपनी सब्सक्राइब नहीं होगा यह कंपनी को लॉस होगा मगर फिर भी आग लगी पड़ी है डिविडेंट देने की तो वहां पर ऐसा किया जा सकता है ओके तो यही लॉग मेकर कहता है कि कोई भी और रिजर्व डिविडेंट के लिए डिस्टिब्यूट नहीं किया जाएंगे अच्छा गौर्म कपणी में लॉस है दुबारा बोलता हूँ सरकारी कंपणी में लॉस है तो वाँ डिविडेंट नहीं दिया जाएगा पर अगर लॉस होता है तो डिविडेंट आउट फुरी रिजर्व नहीं दिया जाएगा चले और आएगे डिविडेंड ओली आफ्टर रिट्जिस्मेंट अफ लॉस और अब्सॉर्ब डेप्रिसेशन यह पॉइंट अपने आप में फलतू पॉइंट है वैसे कहीं न कहीं यह पॉइंट बनाते हुए लॉमेकर लग रहा है इंकम टेक्स से प्रभावित्ता क्योंकि टेक्स में तो प्रॉफिट नेट प्रॉफिट लॉस है तो बाइनेट लॉस अच्छा सिमिलरली क्या लोग क्या एकाउंट के अंदर कभी अपने अनअब्सॉर्ब डेप्रिसेशन का कॉंसेप्ट समझा नहीं तो बात क्या है बात बड़ी सीधी सी है वह कहता है कि पहले कोई भी अनब्सॉर्ब डेप्रिसेशन नहीं रहनी चाहिए कोई भी जो पास्ट एर के लॉसे से वह नहीं रहने चाहिए सब कुछ एड़जस्ट करने के बाद डिविडेंट मिलेगा अब यह नालाइक हो हूं पूरी तरह से रिकॉर्ड होती है यह जो रिकॉर्ड नहीं होने का कॉंसेट है यह इंकम टेक्स में है बड़ फानिशल एकाउंट में जब हम एकाउंट के अंदर प्रॉफिट अन लॉस बनाते हैं तो यह कॉंसेट लगता नहीं तो फालतों की बात है और क्या तो यह मेरे दिवर के लिए बिल्कुल मेरे लिए वैसे भी बिल्कुल इय्र्रैलेवंट बात यह जो लिक् esta को बच्चों बन चल्सक को लोगी है और और इंकमिक्स के सक्षिन 32 के अंदर है तो यहां पर इसकी ज़रूरत ही नहीं है क्याने की चले उसके आगे बढ़ते हैं फिर कहता है डेप्रिसेशन शेल बी प्रोवाइड़ेड हाँ एक बात पक्का है क्या यह ऐसा हो सकता है कि बिना डेप्रिसेशन प्रोवाइड के हुए हम डिविडेंड डेक्लेयर कर दें दा अंसर यह डेप्रिसेशन मस्ट बी प्रोवाइड की जाएगी एक वडेंस टू जब तक टप्रीशेशन परवाइड नहीं होगी तब तक डिविडेंड डेक्लेयर नहीं होगा अच्छा एक और बात यह जो रेटए अफ़ डेप्रिसेशन शेडियूट में दिये हुए हैं के अंदर यह minimum rate है आप चाहो तो इससे उपर depreciation के rate प्रवाइट कर दो हमें कोई करते हैं पर उससे नीचे के rate prescribed नहीं होंगे द्यान रखना फिर depositing amount of the dividend law क्या कहता है क्या जो भी आप dividend declare करना चाहते हैं वो dividend declare करने के बाद एक schedule bank में जमा कर दीजिए एक separate account खो लिए कहाँ पर schedule bank के अंदर और वहाँ पर डिविडेंट जमा कर दीजिए कितने दिन में विदिन फाइव देज यानि कि क्या बना declaration कि declaration होने के बाद प्लस फाइव डेज के अंदर अंदर डिविडेंट को कहां बेद दिया जाएगा एक separate account के अंदर बेद दिया जाएगा यह requirement नहीं लगेगी government company पे कुनसी government company पे जहें entire paid up capital हेल्ड की जाती है center या state या center plus state के द्वारा center या state या center plus state के द्वारा ठीक होगे इत्ती बार और आगे बढ़ते हैं फिर आता है payment of dividend dividend कैसे पे किया जाएगा law कहता है dividend कैसे किया जाएगा cash में अच्छा cash का मतलब क्या है कि शेयर ओल्डों जो है company के दरवाजे पे line लगा के बैठे होंगे और जांदी जी के note बढ़ रहे होंगे नहीं यहां पर cash का मतलब है banking channel चेक से ड्राफ्ट से rtgs आयम पीएस यह जो मोड है ना इनसे तो cash का मतलब cash नहीं है cash का मतलब banking channel है रोकड़े में कभी यानि की note में कभी dividend नहीं बिलता ध्यान रखना चले तो लिखा हुआ है चेक से दे सकते हो वारेंट के तुरू दे सकते हो dividend वारेंट एक जमाना था जब आया करते थे आजकल नहीं आते आजकल चक भी नहीं आता आजकल तो electronic mode के तुरू हो जाता है सीदा clear चले फिर कहता है dividend केवल और केवल registered shareholder को मिलेगा अच्छा या उसके order पर वह अगर कहेगा कि मेरा dividend किसी और को दे तो उसके order पर पर मिलेगा या फिर अद्रवाइस उसके banker को मिलेगा चीक होगे इतनी बात भी बहुत सिंबल सथा कोई ज्यादा दिक्कत नहीं है आगे prohibition and declaration of dividend हाँ जी देखो जी ऐसा है जब तक आपने deposit की payment में default किया हुआ है 73 यह 74 के अंदर जब तक default किया हुआ है अपने deposit की payment में तब तक डिविडेंट नहीं बांट सकते किसको equity share को oh my god यानि कि preference share को फिर भी dividend देना पड़ेगा हाँ चाहे आपने equity की payment में default किया हुआ है इक्विटी को डिविडेंट नहीं दिया तो उल्टा बोल रहो है अगर आपने मान लीजिए deposit में default किया है तो क्या आप equity shareholder को dividend दे सकते हैं the answer is no but अगली बात क्या आपको preference shareholder को तब भी dividend देना पड़ेगा इस क्यों क्योंकि उन्हें dividend ना दिया न तो वह preference shareholder है और उनको सारे के सारे resolution पर वोट डालने का अधिकार हो जाएगा क्योंकि preference shareholder को अगर आपने लगा था दो साल तक dividend ना दिया तो भहिए और दे बिकम entitled to exercise the voting power on all the resolution company बिग जाएगी यहां पर तो इस लिए यहां पर concept के वल किसके लिए रखा हुआ है equity के लिए अच्छा तो इट मींस कंपनी रखा हुआ हरू आए साही चोंकि ईक्राओ धी ओन झायू दिए फ़िए एंखार पूल 0 परिडेंट पेडेंट परेफरेंडा शेर्विल्डर in spite of default इन पीमेंट तो इन पीमेंट ओफ डिपॉसर्ट्स तो कंपणी ने अका की पुसेट्स की पेइमेंट। जह निम्हार पोल। फिक्यों के निंचित्तिफिकन होगर तो पेडिविडेंट टुदा प्रफेरेंच एरोल्डर तो प्रफेरेंच एरोल्डर का डिविडेंट नहीं रूखेगा ध्यान रखना चीको के इत्ती बात अगला मुद्दा टेकनिकल है बड़े ध्यान से समझना डिस्रिब्यूशन ऑफ डिविडेंट आउट फ्री रिजर्व्स रूल नंबर थ्री है क्या कहता है हो एक एक पॉइंट को समझते जाना क्याता अगर कंपनी के पास प्रॉफिट नहीं है डिविडेंट बाटने के लिए और कंपनी डिविडेंट फिर भी देना चाहरे है कहां से देगी डिविडेंट कंपनी फ्री रिजर्व्स में से ओके जैसे अभी समझा तो फिर अब हमारे पास कुछ रूल्स है जिनका देविडेंट नहीं दोगे यानि कि रेट एच्विड देविडेंट टूबी डिखले डावरेज एट अव्डे लास त्री यह परन्तु अगर पिछले तीन साल में कभी भी किसी भी एयर में अगर आपने डिविडेंट नहीं दिया तो यह रूल नंबर बन लगेगा यह य अब आई जाए second point पे तोटल अमांट टूबे ड्रान टूटल अमांट टूबें ड्रॉन ड्रॉन किस लिए ट्रॉन वार्वर्ण लिए पर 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 पस अ दिविडेंट अच्छा जो आमांट आप ड्रॉन करना चाहते हूं डिविडेंट के लिए कहा से एंद अच्विल एंड फ्री डिजर्व्स एज अपियरिंग इन दे लिटेस्ट ओर इंटेट इन फानेंशिल स्टेटमेंट यह से समझ नहीं आएगा जब तक एक्जांपल नहीं करेंगे तो इसके लिए के एक्जांपल कराता हूं देखेगा एक्जांपल बढ़िएगा क्याता सी लिमिटेड है से पेड़ शेयर कैपिटल ऑफ 200 लैक्स एन एक्युमिलेटेड रिजर्व्स और 240 लैक्स लॉस फॉर्ड इयर कितना है तीस लाग का अच्छा लॉस है तीस लाग का डिविडेंट वस डिक्लेर इट पिशले तीन साल में ड अच्छा तो क्योंकि आपके पास के वल एक्युमिलेटेड रिजर्व्स के इंफॉमेशन दी हुए यह प्रॉफिड लॉस का क्रेडिट बैलेंस हो था तो भी मैं कहता कि लो जी कंपनी प्रॉफिड लॉस के क्रेड बैलेंस में से दे रही है तो आज की रेट में वह भी न नहीं दिया हुआ तो इसका मतलब कहां से कंपनी डिविडेंट दे रही है एक्युमिलेटेड रिजर्व्स यानि की फ्री रिजर्व्स में से दे रही है ठीक है जी तो रूल नंबर वन सबसे पहले रूल क्या कहता है क्याता है पिछले तीन साल का एवरेज लो लो जी नू प्लस दस प्लस बारह बाइस और नो इकत्तिस एकत्तिस डिवाइड़ वाई तीन तो कितना होगा 10.33% 10.33% 10.3% यह होगी पहली कंडिशन अचा सेकेंड कंडिशन क्या क्या क्याती है जरह देखिएगा क्याता है टोटल अमाउंट तु बिड्रॉन जो अमाउंट निकाला जाना है किस रूप में डिविदेंट के रूप में यह रहा टोटल अमांट तो बिड्रॉन फ्रम डाक्यामिलेटेड प्रक्फेट जो आप अदर से जो अमाउंट निकाल रहे हो डिविडेंट के रूप में वो कितना होना चाहिए, debt shall not exceed, कितना 1 10th of the sum of the paid up capital and free reserves as appearing in the latest audited financial statement, तो dividend के रूप में जो आप निकालना चाह रहे हो, दोबारा बोलता हूँ, dividend के रूप में जो आप निकालना चाह रहे हो, वो कितना हो सकता है, maximum, maximum, second rule क्या कहता है, paid up capital plus free reserves लो, paid up capital और free reserves लिया, तो कितना बना 200, plus 240, equal to 440, उसका maximum 1 10th, यानि कि 44 lakh, 44 lakh का maximum dividend आप निकाल सकते हो, यहीं तक आया, कितना maximum dividend निकाल सकते हो, 44 lakh का, चीक है जी, total amount to be drawn, shall not exceed, 1 10th of the paid up capital plus free reserves, बाट, अभी पिच्चर बाकी है, मेरे दोस्त, अभी पिच्चर बाकी है, आगे क्या कहता है, क्याता है, amount so drawn, जो भी आ अपने amount of dividend निकाला, कितना 44 lakh, must be first utilized to set of the losses incurred in the financial year, यानि कि सबसे पहले जो भी आपने dividend निकाला 44 lakh, उसको use करो, current year के loss को set off करने में, current year का loss कितना है, मेरे example के अंदर, current year का loss है कितना, कहां गया, कहां गया, कहां गया, current year का loss कितना है, 30 lakh, तो यानि कि 44 lakh में से सबसे पहले 30 lakh म point के अंदर कितना दे सकते हो, 14 lakh, काश यहीं पर रुक जाती, गाड़ी तो भी अच्छा होता, बट गाड़ी यहीं नहीं रुकी, उसमें और आगे गाड़ी लेके गया, वो क्या कहता है अब, कंडिशन नमबर सी एक और लगा दी, कंडिशन नमबर सी आएगा, वो क्या कहता है, कहता है, बैलेंस आफ रिजर्व, ओके, बैलेंस आफ रिजर्व, आफटर सच ड्रॉल, इस विड्रॉल के बाद, यानि कि यह डिविडेंट को बांटने के बाद, यह डिविडेंट को ब मतलब जो भी पिछली बात हुई है पीछे किसकी बात हुई एयर सच ड्रॉल मतलब किसकी बात हुई है इसकी याणिकि किसकी 14 LIKE की ओ अच्छा बैलेंस ओफ्रिजर्व इससे ड्राय के बादस ऐसे ड्रॉल के बाद जो balance of reserve बचा है वो किसी भी तरीके 15% of the paid up share capital से कम नहीं आना चाहिए मैं देख लूँ एक मिन यह जरह चेक करने का है सी पॉइंट की जरह चेक कर लेना मैं जरह चेक कर लेता हूँ एक मिन मुझे बता ना accumulated reserve कितना है 240 लाख अच्छा balance of reserves after such withdrawal withdrawal कितना हो रहा है 14 तो balance of reserve कितना बचा 240 minus 14 is equal to 226 लाख अच्छा balance of reserve after such withdrawal shall not fall below नीचे नहीं गिरना चाहिए किस से paid up capital का 15% paid up capital का 15% कितना बना 30 तो क्या balance of reserve 30 से नीचे गिरा नहीं गिरा law कहता है बस मुझे ये सांतवना है कि वो 30 से नीचे नहीं गिरा है ये मुझे बड़ी सांतवना है अच्छा अच्छा अब मैं क्या कर सकता हूँ तो कहता है बस मुझे आप कोई दिक्कत नहीं है पॉयंत नमबर 1 के अंदर आप कितना dividend दे सकते थे अब कितना dividend कंडीशन नमबर एक अंदर आप कितना dividend दे सकते थे है क्योंकि वहां लिखा है वर्ड सच डिविडेंड सच विड्रॉल तो यानिकि बी की चर्चा हो रही है तो पॉइंट नमर बी प्लस सी टुगेदर मिला कि कि तना डिविडेंड दे सकते हो डा कि यह अगर मैं परसेंटेज में लाता हूं तो परसेंटेज किस पर देखी जाती आ दा रॉस्एंट नमutr b Provost llevar टॉब हैं गईग हुआ फोइंटन परिपड़ी प्लस सी के अंदर डिविडेंड का rate आता है 7% point number 1 के अंदर dividend का rate आता है 10.3% सवाल उठाट मैं dividend कितना बाट सकता हूँ इतना बाट हो इतना बाट हो कि दोनों condition पूरी हो जाएं मतलब whichever is lower तो दोनों में लिखा है which shall not exceed which shall not exceed तो यानि कि अगर मैं lower कर दूँ तो दोनों condition satisfied भाई उपर वाला कहता है 10.3% से ज्यादा नहीं B plus C कहता है 7% से ज्यादा नहीं अगर मैंने कहा 10.3% तो नीचे वाला breach हो गया परंतु अगर मैंने कहा maximum 7% तो B और C भी satisfy और A भी satisfy तो कहानी यह है कि A और B plus C whichever is lower यानि कि 7% का maximum dividend distribute हो सकता है अगर आप free reserves में से देना चाहते हो तो समझाया तो बोलो ना हाँ कि क्लियर होगे इतनी बात कि अब मेरा concept आता है आगे रहे लाइट आजा हमारे यहां पता नहीं क्या प्रॉब्लम हो गया है गाजियाबाद के अंदर मतब कोशांबी के अंदर transformer कल से खराब चल रहा है पता नहीं कहां कहां से लाइट आ रही है कई भागड़ावान से आ रही होगी तो कतें कहां से आ रही है एक गंटा यह पांच गंटे नहीं आ रही है भूत बन गया भाई साब कसम से हाँ जी इंटरिम डिविडेंट सबसे पहले इंटरिम डिविडेंट कहता है जी सेक्शन 2 क्लॉस 35 में लिख्या कहता है डिविडेंट जब जब वर्ड डिविडेंट का होगे ना तो डिविडेंट का मतलब इंटरिम डिविडेंट भी होता है ओ माई गाड तो यानि कि डिविडेंट इंकलीड इंट्रिम डिविडancy थेटा इसलिक थो इसका मतलब क्या होथई Evans क मतलब यह है कि जो भी डिविडेंड से रिलेटड कानून है जो भी दुबारा बोलता हूं सब्सक्राइब एक वह सारी के सारी कानून इंट्रिम डिविडेंड पर लगेंंगे तक कि interim dividend के लिए कोई अलक से प्रावधान ना बना हो अच्छा क्या कोई प्रावधान अलग से बना है ओब्यूसली बना ही होगा छले देखना शुरू करते हैं क्या प्रावधानबना है देखो जो इंटरिम डिविड endeavor पहली बात तो कहां से 21 March 2022 तक में यह तैक अप्रल 2021 तक कर्या अपका फनेशलियर है फाल के बीच में कभी भी आप दिविडेंट देना चाहते हैं कभी भी आप दिविडेंट देना चाहते हैं तो इसे मैं क्या किया सकता हूं इंटरिम डिविडेंट अभी तक मैं मतलब इसका यही समझता था कि अगर साल के बीच में कहीं हैं आप डिविडेंट दे रहे हैं तो वो इंटरिम डिविडेंट कहलाता है बट अब थोड़ा और इंटरिम डिविडेंट को मॉडिफाई करके लॉमेकर ने क्या लिखा वो कहता है जी जो यह फानेशल येर 21 है यह 21 के फानेशल अप्रूव कब होंगे यहां पड़ जाकर यहां क्या है यहां है एजियम इस एजियम के अंदर अप्रूवल होता है किसका अप्रूवल होता है of financial statement of 21-22 approval होता है financial statement 21-22 की financial statement का approval होता है कब इस AGM में अच्छा यानि कि इस दिन financial statement बस close हो गई अब end हो गई financial statement ओके इसका मतलब है कि जब तक ये AGM नहीं हो रही तब तक यहाँ पर भी interim dividend दिया जा सकता है interim dividend कहां से दिया सकता है out of profit of कौन सा profit 21-22 के profit में से dividend दिया जा सकता है 21-22 के profit में से dividend दिया जा सकता है कब दिया जा सकता है AGM होने से पहले भी तो अगर आप से मैं पूछू कि interim dividend कहां कहां से declare हो सकता है तो पहला आया जो करेंट financial year चल रहा है उसमें से। दूसरा AGM से पहले इंत्रिम डिविडेंट डिकलेयर किया जा सकता है पिछले financial एर के profit and loss में से। तो पिछले साल के profit and loss में से interim dividend AGM से पहले declare किया जा सकता है। तीसरा, interim dividend declare करना ही करना है तो अब profit and loss के credit balance को भी use कर सकते हैं जो balance sheet में दिया हुआ है तो यानि कि अब तीन sources और आ गए किस चीच के interim dividend declare करने के तीन sources हमें यहां पर पता लगे ओके तो पढ़िएगा provision for the payment of interim dividend कहता है जिए board of director may declare interim dividend कहां से कहां से declare कर सकते हैं during any financial year financial year के बीच में कभी भी या फिर कभी भी from the closure of the financial year till the holding of the AGM ओके ओके या फिर out of the profit of the financial year for which such interim dividend is sought to be declared अब वो बता रहे है कि कहां कहां से declare हो सकता है पहला जो current year का profit है उसमें से भी हो सकता है और profit generated in the financial year till the quarter preceding the date of declaration of interim dividend यानि कि जो आपका quarter preceding quarter है मतलब अगर आप मानलीजे दिसंबर में आप dividend declare chercher करना चाह रहे हैं तो फ्र September तक के quarter of profit में में बी डिवीडेट्स दे सकते हैं सप्टेमर के तक के profit में से भी दे सकते हैं और current financial year के profit में हिएख कभ देगें जब आप AGM से पहले dividend declared करना चाहते हैं तो वहां से भी इंकड किया है करेंट फानेंशल एर में करेंट फानेंशल इर जो चल रहा है एपरल से लेकर अब तक का मालिजैंड अपरल से दिसमबर तक का और कंपनी को लॉस हुआ है मुझे लॉस कब तक का देखने हैं कियाता है प्रिसीडिंग क्वाटर जो है ना एंड उप टाप इमीजेटली अंड प्रेसिडिंग देकलरेशन उ इंटरिम डिविदेंट इसका मतलब जब आप डिविडेंट करना चाहते हो उससे पिछले क्वाटर तक तक यानि कि फानेशल येर के शुरू से लेकर उस उस क्वाटर के एंड तक तो फिर इस इंट्रे में डिविडेंट का जो रेट है वो ज्यादा नहीं होना चाहिए एवरेज डिविडेंट डिकलेट यह कब होगा अगर कमपनी करेंट यह के प्रॉफिड वेंसे डिविडेंट देना चाह रही है और पिछले क्वाटर तक और लॉस पिछले quarter तक अगर company को हो रहा है loss समझ गए बात चले तो यह हमारा था पूरे का पूरा section 123 तेल निकल गया बैच साब 123 में और इसलिए भी निकल गया क्योंकि light नहीं और गर्मी में पढ़ाना पढ़ रहा है और मेरा सही में तेल निकल गया पढ़ाते बढ़ाती ए माम मतच जी चलो जी खेर आगे बढ़ते हैं 123 के बाद मेरा अगला section आता है 124 124 जिसे मैं अनपेड डिविडेंड भी कह सकता हूं अनपेड डिविडेंड हाँ यह क्या कहता है बड़ा ध्यांग से चार्ट समझना चार्ट के थ्रू ही यह समझ आएगा इस section यह क्या कहना चाहरा है लो जी section 124 बस यह चार्ट समझ गे तो समझ लो यह section clear हो जाएगा बहुत सिंपल सा है सारा खेल के वल इन चार्ट में हैं जो कि अब आप मुशुरू करने वाले हैं हो सके तो मेरे साथ यह चार्ट बना लेना पेपर में बहुत मदद मिलेगी तुम्हें यह section 124 याद करने के अंदर कहता है जी आपने क्या किया डिविडेंड किया डिक्लियार्ट पांचमा जो जिन था वहां तक आपने डिविडेंड उठाके special account में transfer कर दिया transfer to special account यह आपने डिविडेंड को transfer कर दिया 50 दिन तक डिविडेंट की पेमेंट आपने करनी है कब तक 30 दिन के अंदर जिस दिन डिक्लियर किया है थर्टिएट डे के अंदर डेकलेरेशन के 30 दिन के अंदर अंदर पेमेंट अफ डिविडेंट आपने करनी है पेमेंट आफ डिविडेंट तो declare करने के 30 दिन के अंदर अंदर payment of dividend आपने करनी है अच्छा उसके बाद अगर आप मान लीजे 30 दिन तक dividend की payment नहीं हो पाते क्यों क्योंकि आपने जिन accounts में dividend transfer किया वो अब account बंद हो चुके है जहां आपने dividend के check भेजे वो सारे के सारे वापस आ चुके है अब यहां से 7 दिन के अंदर 30 दिन के बाद 7 दिन के अंदर अप सारा जो unpaid dividend है 7 days के अंदर जो भी unpaid या फिर unclaimed dividend है वो सारा का सारा dividend उठा कर transfer कर देंगे चाहे वो unclaimed कहलो चाहे वो unpaid कहलो वो सारा का सारा transfer हो जाएगा एक special account में जिसे हम कहते हैं unpaid dividend account लो जाएगा 7 दिन के अंदर अंदर सारा transfer हो जाएगा unpaid dividend account के अंदर जिस दिन आपने transfer किया है जिस दिन भी साथ दिन के अंदर होना चाहिए जिस दिन भी आपने unpaid dividend account में transfer किया है उसके 90 दिन के अंदर अंदर 90 days के अंदर अंदर company की website के ऊपर एक detail आ जानी चाहिए पूरी की पूरी detail कि कौन कौन से वो shareholder है जिनको dividend नहीं मिल पाया है यानि कि detail of unpaid या unclaimed के दो कहां पर आ जानी चाहिए on website कब आ जानी चाहिए 90 दिन के अंदर अंदर दोबारा बोलता हूं 90 दिन के अंदर अंदर ठीक हो गई इत्ती बात है ऑाउच है कि दुपारा समझ लेना जी कंब्री तुमने डिविडेंट radia किया कि ढिवडेंड organs करने के पांच दिन के अंदर अंदर तुम्हें special account में transfer करना है डिविडेंड करने के 30 दिन के अंदर अंदर Studios अभ 9 6 यड़ तुमने तीस दिन के अंदर आंदर पेमेट अभ डिविदेंड करनी है तो फिर अगर अगर माल लीजिए कोई पेमेट अव डिविडेट नहीं हुए तो अगले 0 सात दिन के अंदर अंदर सारी पेमेट को उठाके काँद के प्याहिक ट्रांसफर कर दो एक प्यूडएंट केुंट या प्रक्राणसवर के उसकी अध्टाम अध्य आ.. चले अब यह पैसा अंपएड डिविदेंट में आया है क्या यह अंडे देगा मतब वहाँ इस पैसे का होगा क्या अंप lle. डिविडेंड के अंदर अगर यह पैसा आया है तो इसका खुष्टों होगा बिल्कुल होगा क्या होगा लो के तेलो हम बताते न कमालों के जान मांगिये होती बताओ बस इत्ती सी बात है यह लो जह है अब यह पैसा कहा आगिया है अनपेड डिविलेंड एकउंट यह यह पैसा यहां पर कितने साल साथ साल के बाद इस पैसे का क्या होगा साथ साल के बाद यह अमाउंट ट्रांसफर हो जाएगा ट्रांसफर टू इन्वेस्टर एड्यूकेशन एंड प्रोटेक्शन फंड के अंदर कहां ट्रांसफर हो जाएगा इन्वेस्टर एड्यूकेशन एंड प्रोटेक्शन फंड के अंदर ट्रांसफर हो जाएगा ना ट्रांसफर के वल अमाउंट नहीं होगा अनपे डिविडेंड का अमाउंट नहीं बल्कि उस पे शेर्स जो थे वो भी ट्रांसफर हो जाएंगे क अब अगली बात, 7 साल तक कोई भी शेरहूल्डर जो कि पहले क्लेम नहीं कर पाया, क्या वो 7 साल के अंदर अंदर क्लेम कर सकता है? यह किस से कंपनी से? यानि कि शेरहूल्डर केन क्लेम अंपएड डिविडेंड किस से क्लेम कर सकते हो? तो आप अंपएड डिविडेंड कंपनी से क्लेम कर सकते हो, शेरहूल्डर सहाब, आप अंपएड डिविडेंड क्लेम कर सकते हो, किस से? कंपनी से क्लेम कर सकते हो, कितने साल के अंदर? सात साल के अंदर अच्छा नहीं तो यह अमांट ट्रांसफर हो जाएगा का Investor Education प्रोटेक्शन फंड के अंदर ट्रांसफर हो जाएगा अच्छा सात साल के बाद भी शेर वीडर क्लेम करना चाहे तो क्या आप कर सकता है येस shareholder can still claim shareholder can still claim shareholder can still claim अब कहाँ से claim करोगे from investor education and protection fund authority से investor education and protection fund authority से यह ओठ और दो कि जिसके आप aas amount चला जाएगा तो वहां से आप amount claim कर सकते हो ओह लो जिए तो यह आप का पूरे कापूरा concept था यह दो चार्ट के अंदर पूरा कॉंसेप्ट आपका समाया हुआ है बास और यह आपका पूरे का पूरा सेक्षन 124 है ना इसके आगे कोई ना इसके पीछे कोई बस यह सिंपल सा सेक्षन 124 है और कुछ भी नहीं है चीक होगे तिबात और आगे बढ़ सकते हैं चले जी 124 के बाद मैं आता हूँ पहले 125 से पहले आता हूँ मैं 126 के तरफ 125 से पहले अब मैं आता हूँ 126 के तरफ 126, 126, 126 का आं गया यह जो बकसे बने हुए ना यह सब अनलेसिस के हैं जो में क्लास के अंदर करवाए जाते हैं रेगुलर क्लास के अंदर होते हैं तो फिलाल 126, right of the dividend, right shares, bonus shares to be held in a ambience ambience का मतलब होता है hold, यानि कि dividend, right shares, bonus shares सब कुछ उठा के मैं hold में डाल दूँगा अच्छा क्यों डाल दूँगा क्यों कि दिक्कत आ गई, वो दिक्कत क्या है section 126 लगता कब है, बस ये परिस्थिती समझ ली, तो 126 में तो कुछ जान ही नहीं है वो तो so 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 simple section है कि पूछो मत, सबसे राज दुलारा section यही है पूछो ही मत, इस पूरे section का, मैं पूरे chapter का राम, भाई सब 10,000 shares है नाम के पास राम 10,000 shares transfer करना चाहता है transfer to, राम 10,000 shares transfer करना चाहता है कि इसको देव को ओके, दो तरीके के documents execute होते हैं जब भी share transfer होते हैं फिजिकल form में एक होता है share certificate प्लस, एक होता है form number SH4 जिसे हम transfer deed कहते हैं क्या कहते हैं, transfer deed तो ये दोनों document execute होते हैं, किस के पास जाते हैं, company के पास जाते हैं उसके बाद company क्या करती है, company पुराने shareholder का नाम काटके नए shareholder का नाम यहाँ पर लिख देती है अच्छा, अब मेरे सामने एक समस्या आई वो समस्या क्या है, जरा गौर कीजिगा, यहाँ पर एक समस्या आई आप जानते हैं, एक record date का concept होता है record date का मतलब होता है, यह वो date है, जिस दिन, जिस भी shareholder का नाम आ रहा होगा उसे ही सारे benefit मिलेंगे, जिस दिन, जिसका नाम आ रहा होगा, सारे benefit हम उसे ही देंगे और किसी को नहीं देंगे, जिसका नाम आ रहा होगा, उसी को देंगे अच्छा यानि कि record date को हमें को नाम देते हैं closure of register of member record date के दो या फिर closure date के दो of register of member register of member इस दिन close हो जाता है register of member is then close हो जाता है चीक है चले अब यह जो intimation company को आई ना यह intimation कब आई intimation हाँ यह intimation company को कब आई लो जी notice भेज़ दिया था इसके बाद इससे पहले आई और journal meeting यह जर्नल मिटिंग थी चीक है अब company recorded अनाउंस कर चुकी थी intimation company को यहाँ पर अब कंपनी क्योंकि recorded अनाउंस कर चुके है मतलब रजिस्टर मेंबर तो यानि कि इस transfer को registered नहीं किया जाएगा इस transfer को registered नहीं किया जाएगा बट एक धरम संकट है वह धरम संकट क्या है शेयर तो ट्रांसफर हो चुके हैं तो अब company को क्या करना चाहिए देखो जी अब company देखेगी सबसे पहले मुझे बताओ sh4 यानि कि यह जो एग्रिमेंट है डिविडेंट का अधिकार किसका बस अब फिल कर दो मुझे कोई दिक्कत नहीं है अगर इस एंटीमेशन में लिखा हुआ है case number one कि डिविडेंट का अधिकार transfer का तो बाहिए company के पास कोई दिक्कत नहीं company उठा के डिविडेंट ट्रांसफरर को पे कर देगी अगर यहां पर लिखा हुआ है case number two dividend मिलेगा ट्रांसफरी को तो इसका मतलब dividend किसको पे हो जाएका transfer को कोई दिक्कत ही नहीं इसे आप x-dividend या कम-dividend के नाम से पुकारते हैं इसे एक्स-डिविडेंट के नाम से पुकारते है यह liquidity यह कम dividend है पारंतु मेरे आगे समस्य तब आती है जब आपने ये column छोड़ दिया कर दिया कन्फूज और रिकॉर्ड डेट के बाद दे रहे हो company ba bhi नहीं कर सकती इसको वर अपने register स्वाट बिन नहीं कर सकती का कन और कि कल को कंपनी अगर मान लिजे ट्रांसफरर को डिविडेंड daceut to two ठांप edits कर सकता है α रवा चक्र कंपनी तुम इस घड़े में पढ़ ते कियो हो अगर इन नालाइकों ने नहीं लिख के दिया कि डिविडेंड किसका तो आप एक काम करो डिविडेंड को डाल दो hold पे hold का मतलब dividend को डाल दो evidence में नकिवल dividend को बलकि इस general meeting में अगर कोई right share declare होना है उसे भी hold पे डाल दो bonus share declare होना है उसे भी hold पे डाल दो सब कुछ क्योंकि जब company तुम्हें इन्होंने clarity नहीं दी तो तुम क्यों पंगे में पढ़ते हो सब कुछ उठाके डाल दो hold पर और इसलिए section बन गया मेरा 116 जो क्या कहता है कहता अगर instrument of transfer instrument of transfer का मतलब share transfer deed मतलब SH4 अगर company को deliver होता है but company इस transfer को registered नहीं करती है क्यों नहीं करती क्योंकि closure of register of member हो चुका है recorded हो चुका है तो company को क्या करना चाहिए dividend इन इन शेर्स पे जो डिविडेंट है उसे अंपेड डिविडेंट एकाउंट में transfer कर देना चाहिए और hold पर डाल देना चाहिए ना कि वल्ड डिविडेंट बलकि राइट या बोनस शेर्ल भी उन पर hold पर डाल देना चाहिए समझा गई बात और आगे बढ़ते हैं अगला मेरा section है section 127 जो कहता है punishment for failure to distribute the dividend देखो जी अभी तक की कहानी से हमें प्रेणा ये मिलती है कि dividend declare होने के बाद 30 दिन के अंदर अंदर पे हो जाना चाहिए section 127 बस यही कहता है कहता है अगर company तुमने 30 दिन के अंदर dividend पे ना किया तो हम तुमारा गला दबा देंगे मतलब गला दबा देंगे मतलब company के उपर भी penalty लगेगी और officer ने default के उपर भी penalty लगेगी दिल पे यहां पत्थर रख के मैं आपको कह रहा हूं यहां पत्थर रख कर कि यह penalty याद गरनी है यह penalty याद गरनी है 127 के देखना ज्यान रखना कहता है अगर company डिविडेंट डिक्लेयर किया बट पे नहीं किया कितने दिन में 30 दिन के अंदर अंदर तो फिर तो फिर every director of the company shell if he is knowingly a party to the default be punishable with an imprisonment which may extend to two years तो यानी कि हर एक डिरेक्टर को दो साल तक जेल जाना बढ़ सकता है दो साल तक की जेल हो सकती है आगे he shall also be liable for a fine हाँ जी उसके पर fine भी लगेगा कितना जो minimum कितना होगा एक हजार रुपे पर दे एक हजार रुपे पर दे तक का fine लगेगा कब तक जब तक default continue रहेगा अच्छा इसके अलावा company को interest भी pay करना पड़ेगा late payment का 18% पर रहनाम का यानी कि imprisonment भी होगी यानी कि fine भी यानी कि interest भी लगेगा oh my god but law केता है hang on hang on hang on कुछ cases में यह सब कुछ नहीं लगेगा मतलब कुछ cases के अंदर मैं company को penalize नहीं करूंगा अच्छा वो कौन-कौन से cases हैं जब company के उपर penalty नहीं लगेंगी lawmaker समझाता है कहता है कि देखो जी in cases में penalty नहीं लगेंगी अच्छ अच कि जहां पर operation of law operation of law का मतलब होता है किसी और कानून कोई और कानून जिन्दा है जिस कानून की वुझे से मैं dividend पे नहीं कर पा रहा है कौन से कानून जिन्दा यार section 126 section 126 ने कहा है न कि अगर मान लीजिए transfer deed के अंदर transfer form के अंदर अगर clarity नहीं है कि dividend किसका transfer का या transfer का तो company dividend hold पर रख सकती है था answer is yes रख सकती है तो बस बात होगी खता है तो अगर dividend could not be paid by the reason of the operation of any law for example section 126 तो फिर क्या होगा अबे क्या कर रहा है for example section 126 अगर dividend could not be paid by the reason of the operation of any law है तो क्या होगा खता होगी बैक तो कि अगे वेरा शेरोल्डर गवन डिरेक्शन टू तो अब शेरोल्डर ने कंपनी को direction दिये क्या direction दिये यह अलग कला का रहे चाहिए गांदी जी चाहिए टांपनी पर कमपनी चाहीं ये रोकडा बैर जाना इसमें था ही तो देरेक्शन काफ़न कोंसफे नहीं कर सकती आगर मेरी मरत्यू जाये यह हमारा है यह मारा है यह हमारा है यह अमरह है यह कमाल यह नहीं कोण लगा क्या हो लागत है होग है hold on hold on hold on पहले डिसाइड कराओ कोड में किशेर किसके है तो जब डिस्पूट रिजॉल हो जाएगा तो कर देंगे फिर दिविडेंट अस बिन लॉफुली अज़ेस्टेट बैदा कंपनी अगें संग्यू तो इट फम दे शेरोल्डर शेरोल्डर ने कॉल पे करनी थी पे नहीं की इक पडिएर प्रणे में सब्सुमें क्या हुआ ग्यां दूर्ट फिट करने की जडूरत नहीं है तो यह में रहता सेक्षण 127 अब आता हूँ मैं अपने लास्ट शेक्षण की द banyak जिसका नाम है सेक्षण 125 क्या कहिता है यह बात करता है investor education and protection fund की किसकी बात करता है investor education and protection fund की सबसे पहली बात इस fund की स्थापना कोन करता है the answer is central government करती है तो central government इस fund की स्थापना करेगी जिसे क्या कहा जाएगा investor education and protection fund के नाम से पुकरा जाएगा अच्छा दूसरा हमारे पास जो सबसे महतोपोण मुद्दा आता है वो यह है जो कोशन पूछ सकता है वो यह है कि investor protection investor education and protection fund में credit होने वाले 4 या 5 amount बताईए और उसमें से withdrawal होने वाले 4 या 5 amount बताईए बस इतना सा सवाल आपसे पूछा जा सकता है जाता से ज्यादा 125 तो और कुछ नहीं तो यानि कि ले देकर सवाल पूछा जा सकता है बस ध्यान रखना अब यहां पर कौन-कौन से amount credit होते हैं एक छोटा सा आपको code बताता हूं कौन-कौन से amount credit होते हैं पंजाब से जो लोग है पंजाब साइड के उन्हें तो बड़ा ही पसंद आएगा पूछा मत हावा कि मैं भी पंजाब साइड स हूं मैं फिर भी बता रहा हूं हाँ जी क्या पसंद कैसा आएगा अच्छा ऐसा कैसे आई ए फ्लस प्लस प्लस बड़ा पसंद आएगा फूर डी अप्लस तैग अला पटिया ला पैग चले भाई साब मैं पीता नहीं हूं ध्यान रखना हाँ तैग आगे वड़े हैं अ जी अब ये बस कोड ध्यान रख लेना इंवेस्टर एडियोकेशन और प्रोटेक्षिन ऺरण देखो जी इनवेस्टर एडियोकेशन और प्रोटेक्शन फंड एक तो बनाया है इंवेस्टर एजूकेशन और प्रोटेक्शन फंड में ला दो फिर आता है फोर डी चार तरीके के डी मतलब डी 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 अच्छा चार डी कौन कौन सा deposits जो matured हो चुके हैं बट उन्हें क्लेम करने के लिए कोई आया ही नहीं डिविडेंट जो payment होनी थी बट क्लेम करने के लिए कोई आया ही नहीं आगे कि डेविंचर्स जो mature हो चुके हैं बट उन्हें क्लेम करने के लिए अगेन कोई आया ही नहीं कोई आया ही नहीं कि उसके बाद कि डोनेशन हर यह चार अंट क्रेडिट होते हैं दो चीजे होती हैं को ट्रांट एक को टिष Recht का मतलब होता है कि मैं ने उठा के पैसे दे दिए झाय किसी के हाथ में मैंने खालत ले यार यह चंद ay है चैरिटी है डोनेशन है बट दूसरा के सोता है मैंettsे बूचा किसलिए पैसे लगा रहा है उसकी इसे बाहर क्यों के चाहिए ठीक है pagar क्योंकि मैंने पार्डिकुलर के लिए है ठीक है डोनेशन प्रडिकुलर पर्पवस के नहीं चैनल परपस के लिए पहर लाइ neol则 फिर आता है पैग में पी वह प्रेफरेंस शेर कैपिटल जो रिडीम हो चुकी है जिसकी रिडम्शन डेट आ चुकी है परन्तों क्लेम करने कोई आया नहीं है अच्छा जी ग्रांट यह अमाउंट भी क्रेटिट होगा एक शेर अप्लिकेशन मनी वह अप्लिकेशन मनी जो रिसीव तो हुआ बड़ उसके बाद कोई अलॉट्मेंट के लिए आया है नहीं कोई क्रेडिट क्लेम करने के लिए आया है नहीं तो यह सारे अमाउंट क्रेडिट होते हैं कहां इंवेस्टर एजुकेशन और प्रोटेक्शन फंड में आपने आठ लिख लिए हैं मुश्किल से चार या पांच पूछेगा हाला कि एक दो बुक में और में लिखे होंगा पढ़ना चाहो तो वह पढ़ सकते हो असाइंडमेंट में से बड़ आठ भी कर लिए तो बहुत ज़्यादा रहेंगे अच्छा आप सोची यह तो अमाउ वाले कलको आ सकते हैं कलको करने में क्ल्कम करने के लिए कई क्लक देपॉजय वाले में करने क्या मुश्किल लगा बस यह 125 जिस था, so simple, क्यों, clear, तो यही आपका बस dividend का chapter था, अब dividend के chapter में एक और चीज़ है, जो मैं आपको homework के लिए दे रहा हूँ, यह homework में, homework में दे रहा हूँ, क्योंकि बहुत simple सा है, बहुत simple सा है, वो क्याता है, dividend distribution policy, देखो जी, यह policy क्या है, कि top की जो 1000 company होती है, in terms of the market capitalization, अब market capitalization कैसे निकलता है, किसी भी company की जितने भी number of shares होते है, उन shares को उनकी market value से multiply कर दो, तो आपकी market capitalization निकलती है, और इस तरीके की जो top की 1000 company होती है, in terms of market capitalization, उनको अपनी एक dividend distribution policy बना कर अपनी website के उपर डालनी ही डालनी पड़ेगी, अच्छा, dividend distribution policy में लिखा जाता है, प्रॉपर तरीके से, कि हम shareholder को dividend कप-कप देंगे, कप-कप नहीं देंगे, dividend देने से पहले कौन-कौन सी परिस्थितिया होनी चाहिए, dividend मतब किन परिस्थितियों में नहीं दिया जाएगा, किन परिस्थितियों में दिया जाएगा, ये सारी एक policy होती है, हर company की अलग-अल मेरा निकल रहा है तेल, अब गर्मी के मारे भाई साब, यहाँ पर चारो तरफ कैमरे लगे हुए हैं, और लाइटे पड़ रही हैं, और लाइट है नहीं, न ऐसी न पंखा तो क्या स्टूडियों में होगा ही नहीं, तो भाईया आप निकल रहा है तेल और मैं कर रहा ऑपरेशन एनट मेंगा, कल मतलब अगली क्लास में, फ्राइड़े को, एंड मेरी कोशिश रहेगी, चाहे क्लास शाट गेड़ गंटे की हो, मगर ऑपरेशन एनट मेंग, मैं आपको 7 से 8 बजे के बीच में डॉट 8 बज़े तक खतम करके बीज़ूआँगा, ऑपरेशन एन इसमेनेजमेंट उस दिन पूरा हो जाएगा थेंक यू थैंक्स लॉट बाइबाइ टेक चैर खुश रही है खुश रही है खुश रही है और दुआ कीजिये लाइट आज यहां चलिए थैंक यू बाइबाइ